डबंग खान का E24 की digital platforms पे और मैं हूँ आपके साथ अर्पिता और इस बार इस सवाल का जवाब खुद सल्मान के पापा यानी की सलीम खान ने दिया है सलीम खान से जब पूछा गया कि सल्मान की शादी का जो रीजन है डिले का वो क्या है तो उन्होंने उनका एक्चली वह बहुत ही कॉम सेंस के लिए जाने जाते हैं और उसी अंदाज में इस सवाल का जवाब देते हुए सलीम खान ने बताया कि देखो शादी एक ऐसी चीज़ है जिसके लिए दो लोगों की जरुत होती है एक लड़की और दूसरा सल्मान खान तो कई मर्तबा तो सल्मान शादी के करीब और फिर उन्होंने एड किया कि अब तो ऐसा लगता है कि शायद उन्हें मिस करने की आदत सी पड़ गई है तो ये था सलीम खान का जवाब लेकिन फिर ओना सीरियस नोट उन्होंने बताया कि देखो जब होना होगा या फिर जब किसमत में होगी तो शादी हो जाएगी और ऐसा कोई उनके पास defense नहीं है या ऐसा कोई भी excuse नहीं है कि क्यों नहीं हुई सलमान की शादी सरीम खान ने बोला कि देखो मैं बिलकुल ऐसा नहीं कह सकता कि उसकी अभी उमर नहीं हुई है या फिर अभी उसकी तो खेलने कूदने की उमर है या फिर सलमान सेटल नहीं हु एक बार जब वो सलमान की मूवी का प्रमोशन के टाइम में जब सलीम खान से पूछा गया था कि रीज़न क्या है सलमान की शादी में इतना डिले क्यों हो souber है तो सलीम खानने बोला मि इस सवाल का जवाब खुद अल्ला भी नहीं दे सकता तो मैं तो कुछ भी नहीं बोल सकता इस बारे में और यह ऐसे सवाल उनसे हमेशा ही अकसर ही पूछे जाते हैं और एक बार उन्होंने इसका रीजन बताया कि क्या क्या है कि सलीम खान सलमान जो है वह अधिन है और बोला कि जिस्वी लड़की के साहत सलमान का है या फिर जो है उनके लारे महीं इससा होता है किसलमान उस लड़की में अपनी मा को ढूंदे लग जाते हैं और उन्हें लगता है कि जैसे कि उनकी मा उनका घर समाल रही है और सब कुछ जो सारी responsibilities है वो देख रही है और सिर्फ ना की career oriented है तो Salman की भी यही expectation है कि जो उनकी जो wife हो वो जो उनकी मदर वाली जो qualities है वो उसमें भी हो तो ऐसी कुछ लिस्ट है Salman की वो I wish कि वो पूरी हो जाए और यह जो है रीजन सलीम खान ने बताया और वी आल प्रे कि उनकी विश पूरी हो जाए और जल्दी से एक उनकी मन पसंद लड़की मिल जाए और सल्मान की शादी हो जाए तो आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा यह बताने के लिए आप कॉमेंट सेक्षिन में लिख करके बता सकते हैं और ऐसे ही और वीडियो देखने के लिए कीप फॉलॉइंग एट्वेट्वेट्वेट्वेट्